हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 16 September से लेकर 22 September तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए एरीज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा स्टक महसूस कर सकते हैं। होता है ना कभी-कभी कोई ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें हमें लगता है कि हम कुछ कर भी नहीं सकते, हम इससे बैक ऑफ भी नहीं कर सकते और बहुत अटका हुआ हम महसूस करते हैं। तो कुछ इस तरीके की सिचुएशन रहती हुई दिख रही है और प्लीज़ इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो। ये ज़िंदगी है, ऐसा हो नहीं सकता कि हमेशा चीज़ें हमारे हिसाब से हों, कभी भी कोई भी हमारी लाइफ में ऐसी सिचुएशन ना आए। लेकिन जब भी ये सिचुएशन आती है हम उसको किस तरीके से डील करते हैं, उसी को लेकर हमारे माइंड में सेल्फ टॉक क्या चल रही है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इस चीज़ को लेकर अवेयरनेस रखें। और एक और गाइडेंस ये कार्ड देता है, इस वीक आप चीज़ों को अनदेखा ना करें, अनसुना ना करें। कितनी बारी छोटे-मोटे इश्यूज होते हैं और हम उनको अवॉइड करते हैं, हमें लगता है कि अब इनको टैकल करेंगे ना तो और ज़्यादा you know problems आ जाएंगी या फिर और ज़्यादा चीज़ें खुल जाएंगी, तो बेहतर है कि इनको ना अनदेखा कर दो, अनसुना कर दो। और ऐसा करके हम सिर्फ टेम्परेरीली चीज़ों को अवॉइड कर रहे होते हैं। बैक एंड पे वो इतनी ज़्यादा बढ़ती रहती हैं, फिर एक दिन आता है कि हम उनको अवॉइड नहीं कर पाते हैं, अगेन वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई होती हैं और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। इंग्लिश में एक कहावत है, stitch in time saves nine. तो जैसे ही कोई भी मसला थोड़ा सा भी हो उसको उसी टाइम सॉर्ट आउट कर लें। ऐसा करेंगे तो उस टाइम ज़रूर छोटा मोटा इशू होगा, लेकिन बाद के लिए चीज़ें बहुत बेहतर रहेंगी। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। अदरवाइज़ देखिए कुछ बहुत गलत ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, सिर्फ एक स्टैगनेंट सी फीलिंग हो सकती है, चीज़ें रुकी हुई हैं, आगे नहीं बढ़ रही हैं और ट्रस्ट मी उसके लिए बहुत हद तक आप ही रिस्पॉन्सिबल रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि शायद एरीज आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। एंड येस, इस चीज़ का भी ख्याल रखें, कोई डिसीजन कोई चॉइस लेनी हो उसको आप पोस्टपोन ना करें, उसको आप you know आगे के लिए ना छोड़ें, इस वीक ज़रूर ले लें, क्योंकि जो भी डिसीजंस चॉइसेस हम अभी ले रहे होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं हमारा फ्यूचर क्रिएट कर रहे होते हैं। और जब हम प्रेजेंट मोमेंट में डिसीजंस और चॉइसेस को डिले करते हैं तो फ्यूचर में जो चीज़ें हो सकती हैं हम उनको भी डिले कर रहे होते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो देखिए एकदम से ऑपोजिट पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। जहां प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको कहा कि आप थोड़ा सा अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, चीज़ें रुकी हुई सी लग रही हैं, वहीं पर्सनल फ्रंट में बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, एक ग्रोथ होती हुई दिख रही है, प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है। अब देखिए जिस भी चीज़ पे आप पर्सनल फ्रंट में फोकस कर रहे हैं या फिर जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक हो रहा है उसी से ही रिलेटेड फिर से कहूँगी ग्रोथ प्रोग्रेस होती हुई दिख रही है, चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग बना रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में पीछे किसी चीज़ में अगर आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो इस वीक उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड भी कोई एक्टिविटी हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई काम आप कर रहे हैं उसकी डेडलाइन नज़दीक आ गई है और आपको लग रहा है कि अभी तो बहुत सारा काम रहता है, अभी तो बहुत स्पीड से काम करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं किसी लेवल पे या तो आप स्पीड मेंटेन करना चाह रहे हैं या you know बहुत स्पीड से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, या एक्सटर्नल फ्रंट में इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है कि आपको लग रहा है मुझे अपनी स्पीड मैच करनी पड़ेगी, नहीं तो फिर मैं पीछे रह जाऊंगा या रह जाऊंगी। तो पर्सनल फ्रंट में चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें हो सकता है एक साथ आ रही हैं, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ एक साथ आ रही हैं, मैनेज करने में थोड़ा सा इशू हो रहा है जो भी एक पॉजिटिव सेंस में होता है। और ये बाकी तो मैंने आपको बताया ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल में थोड़ा सा आप इन चीज़ों का ख्याल रखें जो मैंने कहा है, तो आप उसको बेहतर कर पाएंगे। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए नो नीड टू वरी का कार्ड है। अब किसी भी चीज़ की चिंता अगर आपको हो रही है, मन ही मन कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, कभी-कभी हम अवेयर होते हैं, कभी-कभी हम नहीं अवेयर होते हैं, तो बहुत ही क्लियरली आपको एंजल्स कहते हैं प्लीज़ फिक्र ना करें, चिंता ना करें, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ वॉन्ड्स। एंड जहाँ तक मुझे याद है Taurus, लास्ट वीक भी आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड था और अगर ऐसा है तो कहीं लास्ट वीक से ही किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट आप कर रहे हैं। और अगर नहीं था last week three of wands का कार्ड तो इस वीक ये कार्ड कहता है अगेन किसी चीज़ का इंतज़ार रह रहा है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये इंतज़ार सब Taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि जो भी आपका गोल है जिसको आप अचीव करना चाहते हैं उसी के लिए राइट टाइम का वेट कर रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि जब सही समय आएगा ना तभी हम एक्शन लेंगे, क्योंकि तभी एक्शन लेने का फ़ायदा होगा, उससे पहले कुछ भी करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो हम बहुत ही कॉन्शियस लेवल पे उस राइट टाइम का वेट कर रहे होते हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी फ़ोन कॉल, मैसेज, ईमेल का आप वेट कर रहे हैं। और देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा सबके लिए इंतज़ार डिफर करेगा। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि जो भी आप इस वीक कर रहे हैं, कहीं you know back of the mind में लॉन्ग टर्म कोई गोल है उसको अचीव करना चाह रहे हैं, या फिर you know future में कैसे अपने गोल को अचीव करें उसी के हिसाब से आप इस वीक चीज़ों को कर रहे हैं। वैसे तो देखिए हमेशा ही जो भी हम कर रहे होते हैं हमारा कोई ना कोई गोल होता है, उसको अचीव करने के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन कई बारी कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ you know हमारा पूरा का पूरा focus long term planning, long term goals, future पे होता है और इस तरीके की एनर्जीज इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। All in all three of wands is not a negative card, ये एक न्यूट्रल कार्ड है तो न्यूट्रल ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, ना तो कुछ बहुत ग्रेट होता हुआ दिख रहा है और ना ही कुछ खराब होता हुआ दिख रहा है, ठीक ठाक रह रही हैं चीज़ें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द व्हील का कार्ड है और व्हील का कार्ड सबसे पहली चीज़ चेंजेस की बात करता है, तो किसी ना किसी लेवल पे कोई ना कोई चेंज इस वीक होता हुआ दिख रहा है। नॉर्मली देखिए wheel of fortune positive changes की बात करता है, लेकिन ये जनरल रीडिंग है, इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि आपके हिसाब से चेंजेस ना हो रहे हों, क्योंकि जब हमारे हिसाब से नहीं हो रहे होते हैं तो वो नेगेटिव होते हैं, भले ही you know वो यूनिवर्स के हिसाब से हो रहे हों और आगे चल के हमें लगे कि भाई वो चेंजेस अच्छे थे, जो हम चेंजेस चाह रहे थे वो ठीक नहीं है, लेकिन उस टाइम पे हमें ऐसे ही लगता है कि भाई ये तो बड़ा नेगेटिव हो रहा है, ये तो बहुत गलत हो रहा है, मैम ने नेगेटिव रीडिंग कर दी है ना। तो ऐसा नहीं है, ये कार्ड चेंजेस की बात करता है और कहीं बहुत स्पीड से चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है। अब पीछे किसी भी चीज़ में स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो इस वीक सडनली निकलते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है out of the country, out of the city आप ट्रैवल कर रहे हैं, या फिर अगर out of the country, out of the city नहीं भी ट्रैवल कर रहे हैं तो विद इन द सिटी एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी जगह से तीसरी जगह, बहुत ज़्यादा आपका within the city again travel रह रहा है। और दूसरी बात देखिए, ये कार्ड ये भी कहता है कि अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी लेकिन बहुत तेज़ी से आएंगी। अगर आपने थोड़ा सा भी टाइम लगाया उनको समझने में, उनको अंडरस्टैंड करने में, तो आप उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर देंगे। तो थोड़ा सा अलर्ट रहें, थोड़ा सा अवेयर रहें। और हो सकता है कुछ के लिए एक्सटर्नल फ्रंट पे चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, ऐसे में अगर आपने उनके साथ अपनी स्पीड नहीं मैच करी तो फिर आप परेशान होंगे। और कुछ के लिए भी हो सकता है कि आप ही बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से जो भी चाहते हैं उसको अचीव करने पे फोकस कर रहे हैं या फिर उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। All in all personal front अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए लुक फॉर अ साइन का कार्ड है। और ये कार्ड कहता है जो भी आप चाह रहे हैं, अगर आपको नहीं उसी से रिलेटेड क्लैरिटी आ रही है, नहीं समझ में आ रहा है, तो साइंस को देखें। आपके एंजल्स आपको साइंस दे रहे हैं। ये साइन आपको किसी भी फॉर्म में मिल जाएगा। कितनी बारी होता है ना, हम कोई बुक पढ़ रहे होते हैं और उसकी लाइन इतनी ज़्यादा हमें हिट करती है और हमें लगता है कि ये तो कहीं जो चीज़ हमें बहुत टाइम से बॉदर कर रही है ना, उसी का ही जवाब है। और उस you know किताब की दो लाइनों के फॉर्म में हमें अपने सवाल का जवाब मिल गया होता है। और कई बारी हम सीरियल देख रहे होते हैं, उसमें कोई डायलॉग हमें एकदम से छू जाता है और हमें लगता है अरे ये तो जैसे हमारे लिए ही था। कभी-कभी किसी बैनर में कुछ लिखा हुआ होता है, वो हमारे सवाल का जवाब होता है। लेकिन देखिए ये साइंस हमें तभी मिलते हैं या फिर हम इन्हें तभी देख पाते हैं जब हम अवेयर होते हैं। जब हम अवेयर नहीं होते हैं तो फिर हमारे सामने बहुत सारी चीज़ें हम किसी को भी ना तो देख पाते हैं ना ही अवेल कर पाते हैं। तो थोड़ा सा अवेयर रहें, आप देख पाएंगे कि कैसे आपके एंजल्स आपको साइन दे रहे हैं और ये साइन लेके आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आ रही है। अब देखिए थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है पीछे आप बहुत स्टक महसूस कर रहे थे, बहुत चीज़ें स्टैग्नेंट थी, आपको ऐसे लग रहा था कि भाई चीज़ें आगे ही नहीं मूव कर रही हैं, बहुत एक बोर्डम, बहुत एक मोनोटनस सी एनर्जीज थी, या फिर अदरवाइज फिर से कहूँगी एक स्टैग्नेंट थी, चीज़ें रुक गई थी। तो इस वीक कहीं एक हलचल होती हुई दिख रही है, चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं, इनफैक्ट बहुत स्पीड से आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। और हो सकता है कि आप भी बहुत एंथुजियाज्म, बहुत एक्साइटमेंट के साथ जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। लेकिन इन द प्रोसेस अगर आपको लगे कि आप थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इमीडिएट एक्शन लेने की ज़रूरत है तो वो आप ना लें, ज़रूर लें, लेकिन इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें, क्योंकि जब भी, भी हम जल्दबाजी में कोई भी काम करते हैं ना, हम अच्छे से चीज़ों को समझ नहीं पाते, wrong decisions, wrong choices, wrong actions लेते हैं, बाद में रिग्रेट करते हैं। अदरवाइज देखिए फिर से कहूँगी, ट्रैवल या तो आप कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, या बहुत स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं और किसी लेवल पे एक पॉजिटिव एंग्जाइटी, एंक्शियसनेस या फिर रेस्टलेसनेस भी रह सकती है। देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से क्लियर करा पॉजिटिव एंक्शियसनेस, जो एक you know positive changes हमारी लाइफ में आते हैं, क्योंकि जो पुरानी चीज़ें होती हैं उनके साथ एक कंफर्ट जोन होता है और जो नई चीज़ें होती हैं उनके बारे में कुछ पता ही नहीं होता है। जितनी भी उनको लेकर एक्साइटमेंट हो, कहीं ना कहीं एक हल्का सा you know fear, I don't know fear is the right word, but yes anxiousness रहती है जब तक वो आ ना जाए हमारी लाइफ में पूरी तरीके से, या फिर हम उनको पूरी तरीके से अचीव ना कर लें, तो उस तरीके की फिर से मैं कहूँगी कि एक पॉजिटिव रेस्टलेसनेस रह सकती है। अदरवाइज ये वीक स्पीड लाता हुआ दिख रहा है, मूवमेंट लाता हुआ दिख रहा है, पॉजिटिव एनर्जी लाता हुआ दिख रहा है, बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, जोश भी लाता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं और दोनों ही कार्ड्स के हिसाब से ये वीक आपका काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। टेन ऑफ पेंटिकल्स को देखें पर्सनल फ्रंट के लिए तो ये कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को कर रहे हैं, या तो कोई बड़ी परचेज आप कर रहे हैं या फिर कोई बड़ा you know money आपको मिल रहा है या उसी डायरेक्शन में चीज़ें हो रही हैं। और दूसरी बात देखिए, ये कार्ड फैमिली को भी रिप्रेजेंट करता है, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं, उनके साथ आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, उनके साथ आपकी बड़ी मीनिंगफुल प्रैक्टिकल रियलिस्टिक कॉन्वर्सेशंस हो रही हैं, इंटरेक्शंस हो रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटेंडेड फैमिली के साथ आप मिल रहे हैं और कहीं एक्सटेंडेड फैमिली या फिर आप ही की फैमिली के you know outings हो रही हैं, या you know होता है ना कभी हम उनको इनवाइट कर रहे होते हैं डिनर पे या फिर वो हमें इनवाइट कर रहे होते हैं डिनर पे, तो कहीं ईटिंग ड्रिंकिंग भी रह सकती है, कोई फंक्शन कोई सेलिब्रेशन भी इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकता है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसको आप एंजॉय कर रहे हैं। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए let go का कार्ड है। तो किसी भी चीज़ को अगर आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है और अगर आप let go नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर एंजल्स की तरफ से आप लोगों के लिए मैसेज है कि लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहें। और देखिए दोनों में से किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है। प्रोफेशनल फ्रंट में तो जैसे मैंने आपको बोला कि चेंजेस आ रहे हैं और अगर ऐसे में आप पुरानी चीज़ों को या जो चीज़ें आपको सर्व नहीं करें उनको let go नहीं कर पाएंगे तो फिर जो पॉजिटिव चेंजेस आपकी लाइफ में आना चाह रहे हैं वो नहीं आ पाएंगे। इस वीक हो सकता है आप उसको ना रियलाइज़ कर पाएँ, लेकिन आगे चल के फिर आप थोड़ा परेशान हो सकते हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने आपको प्रोफेशनल फ्रंट का एग्जाम्पल दिया, किसी भी लाइफ के एरिया में किसी भी चीज़ को लेकर क्लिंगी हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं, let go नहीं कर रहे हैं, तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक हैप्पीनेस, एक जॉय आप महसूस कर सकते हैं। अब इस हैप्पीनेस जॉय के लिए सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी चीज़ पे काम कर रहे थे वो इस वीक कंप्लीट हो गया और बहुत एक तसल्ली सी मिल रही है कि चलो भाई ये काम कंप्लीट हो गया। होता है ना जो काम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है या फिर अदरवाइज़ भी बहुत ज़्यादा हम उस पर फोकस कर रहे होते हैं, जब कंप्लीट होता है तो बड़ा हमें एक हैप्पीनेस मिलती है, जॉय मिलती है और फिर से कहूँगी तसल्ली मिलती है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस या फिर जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से बहुत एक एप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिल रही है। और कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग अगेन आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका रिलेशनशिप बहुत बेहतर हो रहा है या फिर आप फोकस कर रहे हैं कि आपका उनके साथ बॉन्ड अच्छा हो, उनके साथ कहीं किसी लेवल पे ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रह सकती है। कितनी बारी होता है ना कि हमारी मीटिंग्स ही किसी रेस्टोरेंट में हो रही होती हैं या फिर you know आपस में एक बहुत कोऑर्डिनेशन रहे, बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज रहे, हम खुद ही ऑर्गेनाइज करते हैं कोई छोटी सी पार्टी, कोई छोटा सा इवेंट जहाँ पे सब टीम मेंबर्स एक दूसरे को जान पाएँ। इनफैक्ट देखिए जो भी लोग काम करते हैं साथ में, कई बारी वो हमारी टीम के होते हैं, कई बारी सिर्फ कोलीग्स होते हैं, को वर्कर्स होते हैं, तो उनके साथ अगर हम किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं तो वो कई बारी you know meetup रख देते हैं और अगर हम ही ओनर हैं तो हम ही सोचते हैं कि भाई सबको मिलना जुलना चाहिए, एक बहुत ही लविंग केयरिंग वाला माहौल होना चाहिए। तो उस रीज़न की वजह से एक you know eating drinking merry making हो रही है या फिर अदरवाइज ही कोई इवेंट हो रहा है आपके प्रोफेशनल फ्रंट में। अब देखिए रीज़न जो भी हो, कहीं एक हैप्पीनेस जॉय ओवरऑल रहती हुई दिख रही है और इसका सोर्स कहीं मनी पैसा नहीं रहता हुआ दिख रहा है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी पैसे के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें अच्छी नहीं रहेंगी, बहुत अच्छी भी रह सकती हैं, नहीं भी रह सकती हैं, लेकिन कहीं वो एक रीज़न आपकी हैप्पीनेस जॉय का नहीं रहता हुआ दिख रहा है। जो बहुत सारे बाकी के रीजंस मैंने बताए वो कहीं ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं। रिलेशनशिप्स ज़्यादा एक you know happiness Joy आपको आपके प्रोफेशनल फ्रंट में देते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, तो दोनों ही फ्रंट्स के लिए कप्स के कार्ड्स हैं और ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि ओवरऑल इस वीक ही आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर थोड़े से इमोशनल, थोड़े से सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं, दिल से आप ज़्यादा काम लेते हुए दिख रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट में भी देखिए सिमिलर सी एनर्जीज हैं और कहीं थोड़े से सेंसिटिव भी होते हुए दिख रहे हैं और हो सकता है किसी चीज़ को लेकर एक ख्वाब देख रहे हैं, एक विजन क्रिएट कर रहे हैं। नहीं तो जो भी you know आपके लव्ड वंस हैं, अगेन या तो आप उनके लिए बहुत लव केयर, प्यार मोहब्बत महसूस करते हुए दिख रहे हैं या फिर उनकी तरफ से बहुत एक लव केयर, प्यार मोहब्बत आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर देखिए नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है, तो कोई यंग इंसान, अब यंग उम्र से भी हो सकते हैं यानी कि आपसे छोटे हैं या फिर थोड़ा सा एक you know energy wise young हो सकते हैं। होता है ना कई लोग बड़े एंथुजियास्टिक होते हैं, एक्साइटेड होते हैं या फिर अदरवाइज भी बहुत उनकी यूथफुल सी एनर्जीज होती हैं, चाहे उम्र में जितने भी बड़े हों, तो उनकी तरफ से एक लव केयर आपको मिलता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए ask for help from others का कार्ड है। तो कितनी बारी ना हम सारे ही काम खुद से करना चाहते हैं, इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ले लेते हैं और किसी से मदद मांगते ही नहीं हैं। इन the process फिर हम परेशान होते हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी उस टाइम हमें नहीं इस चीज़ का एहसास होता है, लेकिन आगे चलकर फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आपको लग रहा है कि जो भी काम आप कर रहे हैं आप खुद से नहीं हैंडल कर सकते हैं, आपको हेल्प की ज़रूरत है, तो प्लीज़ हेल्प मांगने में हेजिटेट ना करें। बिंदास और बिल्कुल you know जैसे कि ये मेरा हक है, मुझे चाहिए आपसे मदद, आपको मेरी मदद करनी पड़ेगी, ऐसे वाले एटीट्यूड से आप हेल्प मांगें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर आ रही है। और ये स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से रह सकती है, लेकिन मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और थोड़ा सा ना आप चीज़ों को होल्ड बैक करते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी कभी हम बिल्कुल ही गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज में होते हैं, अपनी तरफ से कुछ इनिशिएटिव नहीं ले रहे लेंगे, जो आ रहा है, जो हो रहा है उसी हिसाब से हम करते रहते हैं। इस वीक आपकी वो एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। आप बहुत सोच समझ के, बहुत ज़्यादा चीज़ों को अंडरस्टैंड करके ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं। इनफैक्ट मैं फिर से कहूँगी, थोड़ा सा खुद को या फिर अपने रिसोर्सेज को होल्ड बैक करते हुए दिख रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। और मुझे लगता है अगर ये चीज़ मॉडरेट लेवल पे हो तो बहुत ज़रूरी भी होती है। देखिए गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज़ बहुत अच्छी होती हैं, लेकिन साथ ही साथ हमें थोड़ा सा समझ के भी आगे बढ़ना चाहिए। तो जब इन दोनों का ही बहुत मॉडरेट लेवल पे कॉम्बिनेशन होता है तो लाइफ बहुत अच्छी जाती है। लेकिन कोई भी चीज़ है जब हम ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं, फॉर एग्जाम्पल हम बिल्कुल ही बिना सोचे समझे आगे बढ़ते जा रहे हैं तब भी हम परेशान होते हैं, और जब हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं तब भी हम परेशान होते हैं। तो थोड़ा सा ख्याल रखें कि बहुत ज़्यादा चीज़ों को होल्ड बैक ना करें, बहुत टाइटली किसी चीज़ को ना पकड़ें, बहुत रिजिड फिक्सेटेड ना हो। फिर से कहूँगी, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। और हो सकता है कि you know आप इस वीक किसी चीज़ पे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, अदरवाइज़ भी you know investment करना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड या तो एक प्लानिंग आपके मन में चल रही है या सोच चल रही है या कुछ के लिए हो सकता है लिटरली आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड है।
और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा सब्र, थोड़ा सा पेशेंस से चीज़ों को डील करें। हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर मन ही मन बहुत गुस्सा आ रहा है, बहुत फ्रस्ट्रेशन हो रही है, लेकिन यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि अगर आप इस गुस्से को, इस फ्रस्ट्रेशन को अपने ऊपर हावी होने देंगे तो बहुत परेशान होंगे। लेकिन इनर स्ट्रेंथ, यहाँ पे देखिए स्ट्रेंथ का मतलब इनर स्ट्रेंथ है, वो स्ट्रेंथ नहीं है जो हम फोर्स लगाते हैं किसी चीज़ के लिए। ये फिर से मैं कहूँगी अंदरूनी शक्ति है जो you know जो भी हमारी विकार, I don't know is a very heavy word, जैसे फ्रस्ट्रेशन है, गुस्सा है या मोह है या कोई भी इस तरीके की चीज़ है, उसको ओवरकम करने में बहुत हेल्प करते हैं। तो नटशेल में छोटे-मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं, छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं, किसी चीज़ पे आपको थोड़ा गुस्सा आ सकता है, थोड़ा फ्रस्ट्रेशन आ सकती है। और कहीं देखिए इस कार्ड के हिसाब से आप बहुत लविंगली, बहुत सब्र और इत्मीनान के साथ इन चीज़ों को डील कर रहे हैं, और अगर नहीं कर रहे हैं तो ये कार्ड कहता है जितना आप इनर स्ट्रेंथ के साथ चीज़ों को डील करेंगे उतना ही इस वीक को आप बेहतर करेंगे। लेकिन अगर आपने अपनी अंदरूनी शक्ति का इस्तेमाल नहीं किया और इन्हीं सब चीज़ों को अपने ऊपर हावी होने दिया तो फिर आप परेशान होंगे। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए रिकवरी का कार्ड है, तो बहुत ही क्लियर मैसेज है, पीछे कोई नुकसान हुआ किसी भी लेवल पे, यहाँ पे पर्सनल फ्रंट में भी हो सकता है, किसी रिलेशनशिप में इश्यूज रहे वो भी देखिए नुकसान ही होता है, हमारे इमोशनल सेल्फ का नुकसान होता है, या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ इश्यूज हुए, कुछ नुकसान हुआ, तो इस वीक किसी लेवल पे रिकवरी होती हुई दिख रही है। या फिर एंजल्स आपको कह रहे हैं आप परेशान ना हो, जो भी नुकसान हुआ आपका डेफिनेटली रिकवर हो जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वाइस काउंसलर। और इस कार्ड के लिटरल मीनिंग को देखें तो किसी को एडवाइस काउंसलिंग देने की या फिर किसी से एडवाइस काउंसलिंग लेने की बात करता है। अब हो सकता है कि लिटरली ऐसा नहीं हो रहा है, लेकिन किसी ना किसी लेवल पे इसी तरीके की चीज़ें चल रही हैं। अगर you know आपके वर्क प्लेस पे कोई सेमिनार है या फिर कोई भी अपनी स्किल, अपनी you know knowledge आप गेन करना चाह रहे हैं, वो भी किसी से देखिए एडवाइस, काउंसलिंग या किसी भी तरीके की नॉलेज लेने वाली बात है, तो फिर से देखिए इसी तरीके की एनर्जीज ओवरऑल रहती हुई दिख रही हैं और एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं।
दूसरी बात देखिए, ये कार्ड टीचिंग और लर्निंग की भी बात करता है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, कोई सेमिनार आप अटेंड कर रहे हैं तो कोई चीज़ आप सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं, और कितनी बारी देखिए ज़िंदगी हमें बहुत कुछ सिखा रही होती है। इनफैक्ट कितनी बारी नहीं, ज़िंदगी हमेशा ही हमें सिखा रही होती है और ज़िंदगी हमारी सबसे बड़ी टीचर है। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई लर्निंग आपको मिल रही है पास्ट एक्सपीरियंस से, या फिर इस वीक कोई भी चीज़ प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है और आपको ऐसे लग रहा है कि भाई ये सीख मुझे मिली है और ये सीख मैं हमेशा के लिए याद रखूंगा या रखूंगी। तो इस तरीके की एनर्जीज हैं। Overall this is not a negative card, this is a positive card और कहीं पॉजिटिव ही इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में कोई चीज़ आपको हर्ट कर सकती है, कोई चीज़ से आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, अगेन सब वर्गोस के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ही बहुत सेंसिटिव हो रहे हैं, आपको आपके लव्ड वन, क्लोज वंस की छोटी-छोटी सी बातें हर्ट कर रही हैं, आप हर बात को दिल पे लगा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है वाकई में सामने वाला अच्छे से आपके साथ बिहेव नहीं कर रहा है, अच्छे से आपको ट्रीट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए दोनों ही सिनेरियो में खुद को चेक करना है। अगर हम बहुत सेंसिटिव हो रहे हैं तो खुद को कैसे इमोशनली इतना स्ट्रांग बनाएं कि किसी की कोई बात हमें हर्ट ना करे, और अगर सामने वाला हमारे साथ गलत बिहेव कर रहा है तो भी कहीं हमने उनको अलाउ किया, क्योंकि जब तक हम उनको गलत ठहराते रहते हैं, हम you know complain करते रहते हैं, तब तक हमारी लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज नहीं आता है। क्योंकि हम जितनी मर्जी कोशिश कर लें, हम सामने वाले को नहीं चेंज कर सकते हैं। एक इंसान जिसको हम चेंज कर सकते हैं वो हम खुद हैं। तो जब आप अपने अंदर झांकेंगे, अपने आप को देखेंगे कि भाई क्यों वो हमारे साथ ऐसे बिहेव कर रहे हैं, हमने कैसे उनको अलाउ किया, तो आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे। और देखिए ये मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है। सब वर्गोस के लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिसकी वजह से थोड़ा सा हर्ट, थोड़ा सा परेशान आप हो रहे हैं। देखिए मैंने थोड़ा जोर देकर कहा थोड़ा सा हर्ट, क्योंकि वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो इस चीज़ को सुन के आपने परेशान भी नहीं होना है, क्योंकि कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जिस तरीके से आपने ये वीक प्लान किया उस तरीके से चीज़ें नहीं जा रही हैं जैसी आपकी एक्सपेक्टेशंस थी, या फिर कोई चीज़ आप चाह ही रहे थे। होता है ना कभी-कभी बड़ा हम किसी चीज़ को लेकर उम्मीद कर रहे होते हैं कि भाई हमारा ये काम तो इस वीक ज़रूर बन जाएगा, नहीं बनता है तो हम थोड़े परेशान होते हैं। और अगर हम अपनी एक्सपेक्टेशंस को लो कर दें, हम अपनी अटैचमेंट्स को लो कर दें, तो यकीन मानिए हमें लाइफ में कोई चीज़ नहीं परेशान कर सकती है। सिर्फ दो ही दुख के कारण हैं, अटैचमेंट और एक्सपेक्टेशन। और इस वीक कोशिश करके ना इन दोनों चीज़ों को बहुत बहुत कम रखें। और अगर आपने ऐसा किया ये वीक ठीक ठाक जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं कर पाए तो थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए इफ़ यू बिलीव का कार्ड है।
बहुत क्लियर मैसेज है, जो भी पाना चाहते हैं आपको डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन शर्त यही है कि आपको उस चीज़ पे विश्वास होना चाहिए, खुद पे विश्वास होना चाहिए। एक इंग्लिश में कहावत है, if your mind can conceive believe it can achieve. अब यहाँ पर देखिए, चाहे वो नेगेटिव चीज़ हो, अगर आपका माइंड नेगेटिव चीज़ें कंसीव कर रहा है, उनको बिलीव कर रहा है, तो नेगेटिव ही अचीव कर लेंगे। और अगर आपका माइंड पॉजिटिव चीज़ों को कंसीव कर रहा है, उन पे बिलीव कर रहा है, तो आप वो अचीव कर लेंगे। तो जो आप you know सोचेंगे या जिस चीज़ पे विश्वास रखेंगे या करेंगे वो आप पा लेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Virgos आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है king of cups. King of cups का कार्ड कहीं ओवरऑल के लिए देखें हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, सेटिस्फेक्शन की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। जो भी काम कर रहे हैं उसको एंजॉय कर रहे हैं, फन मज़ा मस्ती में करते हुए दिख रहे हैं और हो सकता है आपको अप्रिसिएशन, रिकग्निशन भी आपके को वर्कर्स, कोलीग्स या फिर किसी लव्ड वन, क्लोज वन से मिल रही है। और कहीं देखिए इस वीक आप दिल से ज़्यादा काम लेते हुए दिख रहे हैं। आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशन को लेकर थोड़े से इमोशनल सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं और ये एक मैच्योर इमोशंस रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि इमेच्योर तरीके से आप चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। फिर से कहूँगी बहुत समझदारी से, बहुत ही मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं या फिर अदरवाइज़ भी, उनके लिए बहुत एक लविंग केयरिंग वाली एनर्जीज आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज भी आपकी तरफ से रह रही हैं। और देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में जिनकी किंग ऑफ कप्स वाली एनर्जीज हैं और अगर ऐसा है तो उनकी तरफ से आपको एक लव, केयर, सपोर्ट, कोऑपरेशन मिलती हुई दिख रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि अगेन जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में, उनके साथ बहुत आपका अच्छा रिलेशनशिप हो रहा है, बॉन्ड स्ट्रांग हो रहा है। थोड़ा सा ईटिंग ड्रिंकिंग भी आप उनके साथ कर रहे हैं ताकि you know आपके वर्क प्लेस में बहुत अच्छा सा एक माहौल हो, बहुत एक प्यार मोहब्बत वाला माहौल हो, सब लोग आपस में मिल के काम करें और बहुत एक you know beautiful energies रहें। तो all in all professional front ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है।
और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ स्पीड की बात करता है, सडन चेंजेस की बात करता है। अब ये वीकली रीडिंग है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत बड़ा कोई सडन चेंज हो गया, लेकिन छोटा मोटा सडन चेंज रह सकता है। दूसरी बात, आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं या उससे रिलेटेड प्लानिंग है। तीसरी बात, अगर पीछे किसी भी चीज़ में स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो इस वीक ऐसे ऐसे आप उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं और जो भी कर रहे हैं ना बहुत क्लैरिटी के साथ करते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट इसीलिए या फिर अदरवाइज आपका कम्युनिकेशन भी अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस से थोड़ा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड, थोड़ा सा ब्लंट होता हुआ दिख रहा है और इन द प्रोसेस हो सकता है आप थोड़े से सरकास्टिक भी हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, अदरवाइज बहुत तेज़ी से चीज़ें या तो आगे बढ़ रही हैं और आप उनके साथ अपनी स्पीड को मैच करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, या फिर आप ही बहुत तेज़ी से जो भी आपका मकसद है, गोल है, उसको अचीव करना चाह रहे हैं, जो भी कंफ्यूजन रास्ते में आ रही है उसको काटते हुए चल रहे हैं। बहुत रहम आप किसी पे नहीं करेंगे, मैंने ऐसे बहुत रहम नहीं करेंगे, इसका मतलब ये नहीं है कि आप बहुत गंदे से चीज़ों को डील करेंगे। I just mean कि you know emotions, sentiments, ये आप अपने ऊपर नहीं हावी होने दे रहे हैं। और अगर सामने वाला भी बहुत इमोशनल होके, बहुत सेंटिमेंटल होके आपको कोई चीज़ कह रहा है, या कई बार देखिए आपने वो वर्ड सुना होगा इमोशनल अत्याचार, अगर सामने वाला इमोशनल अत्याचार आपके ऊपर कर रहा है तो इस वीक आप उस इमोशनल अत्याचार के झांसे में नहीं आते हुए दिख रहे हैं। अगेन बहुत माइंड से लॉजिकली और you know straight forward होके चीज़ों को डील कर रहे हैं। इनफैक्ट पर्सनल फ्रंट में बहुत लॉजिकल हो रहे हैं एंड प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत लविंग और केयरिंग हो रहे हैं। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए सक्सेस का कार्ड है, तो जो भी इस वीक आप कर रहे हैं एंजल्स आपको कह रहे हैं कि आपको सक्सेस मिलेगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा आप कंफ्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी अपने गोल, अपने मकसद पे उतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं, एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज हैं। अब इसके लिए सब स्कॉर्पियोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो हो सकता है बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में चल रही हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है, आप नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं या फिर आप काफ़ी कंफ्यूज महसूस कर रहे हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि जो भी आपका गोल है, मकसद है, आप उसको लेकर ख्वाब तो बहुत देख रहे हैं, विजन बना रहे हैं, बहुत सोच रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए ख्वाब तभी पूरे होंगे जब आप उनके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे। अदरवाइज जितना भी खूबसूरत आपका ख्वाब हो, जितना भी क्लियर आपका विजन हो, आप उसको अचीव नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं you know wish come true की बात करता है। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि सब स्कॉर्पियोज की कोई विश इस वीक पूरी हो रही है, बट यस कुछ स्कॉर्पियोज की डेफिनेटली कोई विश इस वीक पूरी हो सकती है और बाकी के लिए जो भी आपकी विश है, डिज़ायर है, आप उसको एक्नॉलेज कर रहे हैं, उसके लिए एफर्ट कर रहे हैं या फिर उस डायरेक्शन में हो सकता है एक्शन इनिशिएटिव्स लें। और देखिए जब हम अपनी विश, अपने ख्वाब, अपनी डिज़ायर के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे होते हैं, यानी कि उसके लिए वर्क कर रहे होते हैं, तो भी बहुत एक हैप्पीनेस, बहुत एक जॉय, सेटिस्फेक्शन हमें मिल रही होती है, क्योंकि हमें इस चीज़ की उम्मीद होती है कि यस अब you know हम इसको अचीव कर लेंगे, क्योंकि जब एक्शन लेंगे तभी तो अचीव भी करेंगे ना। तो ओवरऑल के लिए देखिए पर्सनल फ्रंट में एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन और मज़ा मस्ती रहती हुई दिख रही है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है किसी तरीके की सेलिब्रेशन रह रही है, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह रही है, अपने लव्ड वंस के साथ कुछ लोग हो सकता है बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं। तो देखिए जो भी मेरे माइंड में आया मैंने आपको कहा, ओवरऑल ये वीक पर्सनल फ्रंट के लिए बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है और पूरे ही वीक में कहीं दिल से आप चीज़ों को ज़्यादा डील करते हुए दिख रहे हैं, इमोशनल, सेंटिमेंटल ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए अबंडेंस का कार्ड है। क्या बात है स्कॉर्पियोज, पर्सनल फ्रंट के लिए nine of cups wish come true की बात करता है और यहाँ पर अबंडेंस का कार्ड है। तो देखिए थोड़ा सा भी अगर आप क्लैरिटी रखेंगे, जो भी आपका विजन है, ख्वाब है, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे और पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड, सबसे पहली चीज़ पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखेंगे, ओपन टू रिसीविंग रहेंगे, तो फिर ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige, brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द एम्परर। एम्परर का कार्ड Tarot में पावर, पोजीशन, अथॉरिटी की बात करता है। तो इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आपको पावर, पोजीशन, अथॉरिटी मिल रही है, या फिर आप चाह रहे हैं, या फिर किसी अथॉरिटेटिव फिगर से आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, ज़्यादा बातचीत हो रही है। और देखिए एम्परर कहीं गवर्नमेंट, पुलिस, इन सब चीज़ों से भी जो लोग कनेक्टेड होते हैं उनको भी रिप्रेजेंट करता है। और कभी-कभी होता है ना, स्पेशली प्रोफेशनल फ्रंट में गवर्नमेंट से रिलेटेड हमारा कोई काम अटका होता है और हमें लगता है कि भाई किसी गवर्नमेंट ऑफिसर से बात करनी पड़ेगी, उनसे कनेक्ट करना पड़ेगा, तो इस तरीके की भी कुछ सैजिटेरियस के लिए एनर्जीज रह सकती हैं। नहीं तो अदरवाइज कोई भी इंसान जो पावर, पोजीशन, अथॉरिटी पे हैं, या तो आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, आप you know उनको हेल्प कर रहे हैं, या वो आपको किसी भी चीज़ को लेकर हेल्प कर रहे हैं, या फिर अदरवाइज भी आप लोगों की बातचीत हो रही है, आप you know एक दूसरे से इंटरैक्ट कर रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो ओवरऑल के लिए देखिए एम्परर का कार्ड बहुत ही सिस्टमैटिकली, बहुत ही डिसिप्लिन के साथ चीज़ों को करने की बात करता है। तो इस वीक या तो अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एक डिसिप्लिन आप लाना चाह रहे हैं, या फिर आ रहा है और आपको ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब you know हैपहैज़र्ड तरीके से काम करना, बहुत सिस्टमैटिकली चीज़ों को करना है। और देखिए कहीं हो सकता है कि एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी भी आप महसूस कर रहे हैं, या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आए उस पर फोकस कर रहे हैं। All in all professional front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। Emperor is a very very positive card, specially जब ये प्रोफेशनल फ्रंट में आता है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा आप किसी चीज़ को लेकर परेशान हो रहे हैं, या फिर you know एक कंप्लीट हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन नहीं मिल रही है। हालांकि देखिए कंप्लीट हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन तो कभी भी नहीं मिलती है ज़िंदगी में, कुछ ना कुछ तो माइंड में चलता रहता है, परेशान करता है। बट इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि आपके आसपास का माहौल इतना सपोर्टिव नहीं है, आप बहुत कंफर्टेबल नहीं फील कर रहे हैं जो भी आपका माहौल है, और कहीं किसी लेवल पे एक अनफेयर एनर्जीज भी आप महसूस कर रहे हैं, एक इनजस्टिस भी आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सब के लिए डिफर करेंगे, लेकिन जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि किसी भी चीज़ में ना उलझे ना, जितना आप सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ों को करेंगे। इनफैक्ट देखिए सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ों को करना is not the right thing, मतलब चीज़ों को सिंपल रखेंगे। कोई भी चीज़ आपको लगता है कॉम्प्लिकेटेड है, आप श्योर नहीं हैं, आपको थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है कि भाई इस चीज़ को अगर हमने करा तो फिर हम परेशान हो सकते हैं, इस वीक आपने बिल्कुल भी उस चीज़ में खुद को नहीं इन्वॉल्व करना है।
जो चीज़ आपको श्योर शॉट ठीक लग रही है या फिर सिंपल लग रही है, आपको लग रहा है कि हाँ भाई इसको करने से कोई इशू नहीं होगा, आपने सिर्फ उन्हीं चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व करना है। क्योंकि देखिए जब एक्सटर्नल फ्रंट में एनर्जीज इतनी सपोर्टिव ना हो तब हमें किसी भी ऐसे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ में खुद को नहीं इन्वॉल्व करना चाहिए। वैसे तो कभी भी नहीं करना चाहिए, बट ये कैलकुलेटिव रिस्क भी लाइफ में लेने पड़ते हैं। तो इस वीक आपने ना कैलकुलेटिव रिस्क भी नहीं लेना है, आपने बिल्कुल श्योर शॉट जिस चीज़ के लिए हैं उसी चीज़ को करना है, कहना है एंड इस चीज़ का ख्याल रखेंगे, ये वीक आपका ठीक जाएगा। लेकिन अगर आप खाम खा की किसी के साथ आर्ग्यूमेंट में पड़ गए या फिर खाम खा की किसी भी चीज़ में उलझ गए जो आपको पहले से ही थोड़ा सा डाउटफुल लग रही है, तो फिर आप ज़्यादा परेशान होंगे। देखिए Tarot और Astrology गाइडेंस के लिए होते हैं और जब आप गाइडेंस लेके इसको रियल लाइफ में अप्लाई करते हैं तो कुछ चीज़ों से आप खुद को प्रोटेक्ट कर पाते हैं। अब देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए एक और चीज़ मेरे माइंड में आ रही है। जैसे होता है ना कि जब रोड स्लिपरी है तो हम थोड़ा सा कॉशियस होके गाड़ी चलाते हैं और ऐसा हम करते हैं तो, या हम खुद भी कॉशियस होके चलते हैं, अपना पैर अच्छे से जमा के अच्छे से you know हम आगे बढ़ते हैं तो फिर स्लिपरी रोड भी हम पार कर लेते हैं। लेकिन जब हम बेखौफ होके और बिल्कुल उस चीज़ का ख्याल नहीं रखते हैं तो फिर हम गिर जाते हैं या फिर हमारे गिरने के बहुत सारे चांसेस होते हैं। तो इसी तरीके से देखिए पर्सनल फ्रंट में थोड़ा सा आप इस तरीके से समझ लें, रोड स्लिपरी है तो संभल संभल के चलना है। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए इट्स अप टू यू का कार्ड है। तो बहुत क्लियर मैसेज है कि जो आपको ठीक लगता है आप वही करें, जो आपको ठीक नहीं लग रहा है उसको ना करें, और आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि भाई चीज़ें कैसी रहेंगी। और देखिए पर्सनल फ्रंट में तो मैंने बहुत क्लियरली बताया कि थोड़ा संभल के चलेंगे तो ठीक रहेगा, और थोड़ा सा भी केयर फ्री हुए, केयरलेस हुए तो परेशान होंगे। तो यहाँ पर एक तरीके से एंजल्स आपको यही मैसेज दे रहे हैं, आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि हफ्ता कैसा जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द चैरियट, और ये कार्ड सबसे पहली चीज़ मूवमेंट की बात करता है और कहीं किसी लेवल पे सक्सेस को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इस वीक जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप उसके लिए एफर्ट्स करते हुए दिख रहे हैं बहुत ही फोकस तरीके से।
एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट अगर कोई भी चीज़ you know तरीके से नहीं हो रही है, बहुत हैपहैज़र्ड मैनर में है, तो सब चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जब इस तरीके की एनर्जीज होती हैं तो हम अपने गोल मकसद को तो पा ही लेते हैं। तो फिर से देखिए बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है खुद पे, अपने गोल पे, अपने मकसद पे, और इसी कॉन्फिडेंस के साथ, इसी श्योरिटी के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इस वीक या तो ट्रैवल कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं, या इसी से रिलेटेड एक सोच आपके मन में रह रही है। ओवरऑल के लिए देखिए ये कार्ड कहता है कि जो भी एफर्ट्स पीछे आपने करे या फिर इस वीक आप कर रहे हैं उसका एक पॉजिटिव आउटकम आपको ज़रूर मिलेगा। कुछ को हो, कुछ के लिए हो सकता है इस वीक के एंड में मिले, कुछ के लिए हो सकता है थोड़ा सा आगे चलकर मिले, लेकिन कहीं you know एक पॉजिटिव आउटकम, सक्सेस, विक्ट्री आपके लिए रहती हुई दिख रही है। All in all professional front से रिलेटेड ये वीक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी भी तरीके का एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस होता है स्ट्रेस, टेंशन, प्रेशर, बर्डन में। स्ट्रेस, टेंशन तो you know कोई चीज़ हमारे हिसाब से नहीं हो रही या किसी भी रीज़न की वजह से हो सकता है जो हमें परेशान कर रही है। बर्डन और प्रेशर मतलब बहुत सारी चीज़ें हमने अपने ऊपर ली हुई हैं। बर्डन लिटरली अगर आप देखें ना तो कोई बहुत बड़ा वजन हमारे ऊपर है, बहुत बड़ा नहीं बहुत भारी वजन हमारे ऊपर है, तो कहीं एक प्रेशर हम महसूस करते हैं, तो उस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। सब कैप्रिकॉन्स के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से हम देखें तो ये कार्ड कहता है शायद आपने अपने ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, आप अपना तो काम कर रहे हैं, बाकी भी लोगों का काम कर रहे हैं, जितना आपसे हो सकता है कंफर्टेबली आप उससे बहुत ज़्यादा खुद को स्ट्रेच कर रहे हैं। और जब भी, भी हम ऐसे करते हैं ना, उस टाइम हम नहीं इस चीज़ को रियलाइज़ कर पाते, लेकिन फिर आगे चलकर हम बहुत परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, अपने प्रेशर को, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को थोड़ा सा ऑफलोड करें। मैं हमेशा जब भी, भी ये कार्ड आता है तो रबर बैंड का एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे रबर बैंड को आप थोड़ा सा खींचेंगे ना तो ठीक है, लेकिन अगर आपने बहुत ज़्यादा खींच दिया, जितनी उसकी कैपेसिटी नहीं है, तो फिर वो टूट जाएगा। और यही हमारी फिजिकल, मेंटल, इमोशनल बॉडी के साथ होता है। जितना हमारी मेंटल, इमोशनल, फिजिकल बॉडी की कैपेसिटी होती है चीज़ों को लेने की, उससे जब बहुत ज़्यादा हम दे देते हैं तो फिर हम परेशान होते हैं। तो फिर से कहूँगी, इससे पहले कि you know ये चीज़ बढ़े और अगर फिज़िकल लेवल पे प्रेशर है वो इमोशनल और मेंटल लेवल पे आपको प्रेशर दे या फिर you know उस लेवल पे आप परेशान हो, आप इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी का कार्ड है।
तो देखिए अपॉर्चुनिटी का मतलब ये है कि इस वीक जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। लेकिन अपॉर्चुनिटी मिलने का मतलब ये नहीं है कि आप कामयाब होंगे, आपको सक्सेस मिलेगी। देखिए सक्सेस उन्हीं को ही मिलती है जो अपॉर्चुनिटी को सबसे पहली बात रिकॉग्नाइज करते हैं और उसको अवेल करते हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी उसको ग्रैब करते हैं। जो अपॉर्चुनिटी को मिस करते हैं वो सक्सेस को भी मिस करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सक्सेस का कार्ड नहीं है, थोड़ा सा आपने ध्यान देना है, यहाँ पे अपॉर्चुनिटी का कार्ड है। तो फिर से अपॉर्चुनिटी मिलेगी, लेकिन अगर आप अवेयर नहीं रहे या फिर अगर हम पर्सनल फ्रंट की बात करें, आपने खाम खाम की चीज़ों का अपने ऊपर प्रेशर लिया हुआ है, आप उस अपॉर्चुनिटी को नहीं देख पाए, रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए, आपने मिस कर दी, तो फिर आपको you know success नहीं मिलेगा। या बाद में आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं कि भाई अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी थी, मिस कर दी। और अगर आप अवेल कर लेंगे तो सक्सेस ज़रूर मिलेगी आपको। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मून. द मून का कार्ड कहीं अंधेरे को रिप्रेजेंट करता है। और देखिए अगर हम किसी अनजान जगह में हैं, लाइट चली जाए, रात का टाइम है, तो बहुत डर लगता है। और उस टाइम पे अगर हम कोई काम करने लगे ना तो ठोकर लगती है, गिर जाते हैं, या अदरवाइज़ भी एक फियर होता है, एक इनसिक्योरिटी होती है। और कहीं देखिए इस तरीके की ही एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। और थोड़ा सा यहाँ पे ख्याल रखने की ज़रूरत है कि हमें अंधेरे में डर क्यों लगता है। और मैंने बहुत क्लियरली कहा लाइट चली जाए, अनजान जगह पे हैं, क्योंकि हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा होता है। तो प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी फियर्स हो रहे हैं, इनसिक्योरिटीज़ हो रही हैं, या फिर अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं, कोई चीज़ अगर आपको बॉदर कर रही है, उसका रूट कॉज अगर आप देखेंगे ना तो सिर्फ यही रहेगा कि आपको क्लैरिटी नहीं है, आपको कहीं you know समझ में नहीं आ रहा कि इस सिचुएशन में, इस सर्कमस्टांसेस में हम क्या करें। तो देखिए अंधेरे को सिर्फ और सिर्फ रोशनी दूर कर सकती है। इसी तरीके से जो भी हमारे फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ नॉलेज दूर कर सकती है। फियर क्यों आता है? हमें लगता है पता नहीं हम कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। और जब हम उसी से ही रिलेटेड और ज़्यादा नॉलेज गेन करते हैं और ज़्यादा चीज़ों को समझते हैं, हमें एक कॉन्फिडेंस आता है और हमारा फियर जाता है। और जब देखिए कॉन्फिडेंस आता है तो हम चीज़ों को कर भी कर पाते हैं और बेटर भी फील करते हैं। तो नटशेल में एक फियर, इनसिक्योरिटी, कन्फ्यूजन आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। लेकिन इस चीज़ से घबराएं ना, जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि आप नॉलेज गेन करें, आप उस चीज़ को समझने की कोशिश करें कि भाई ये जो इशू है, प्रॉब्लम है, इसका रूट कॉज क्या है, कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, कैसे you know आप इस चीज़ को बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि जब भी, भी आप प्रॉब्लम पे फोकस करते हैं ना तो प्रॉब्लम बढ़ती रहती है, क्योंकि हम लोग एनर्जी बीइंग्स हैं। लेकिन जैसे ही हम सोल्यूशन पे फोकस करते हैं उसी चीज़ का हमें एक हल मिलता है, हम उसको सॉल्व कर पाते हैं और फिर उस प्रॉब्लम से हम अपने आप को बाहर भी निकाल पाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखेंगे, ये वीक आपका ठीक रहेगा। लेकिन अगर आपने प्रॉब्लम पे फोकस किया, जो भी फियर्स हैं, इनसिक्योरिटीज़ हैं, आपने उनको और ज़्यादा एनर्जी दी, तो फिर आप परेशान होंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ईगो का कार्ड है। ईगो के कार्ड को अगर मैं लिटरली देखूं तो ईगो की वजह से इश्यूज मसले रह सकते हैं, और अगर आपको अपनी तरफ से ईगो वाली एनर्जीज लगें तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि बहुत अटैच हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, एक ऑब्सेसिव सी एनर्जीज़ हैं, बहुत पॉजेसिव हो रहे हैं किसी चीज़ के लिए। अब देखिए रिलेशनशिप में तो हम सभी जानते हैं, हम सभी हो जाते हैं, फिर चाहे वो हमारे बच्चे हों, हम उनको लेकर भी एट टाइम्स पॉजेसिव हो जाते हैं, ऑब्सेसिव हो जाते हैं, भाई कुछ वो गलत ना करें या फिर you know वो अच्छे से पढ़ाई कर लें, कोई भी चीज़ हो सकती है। एट टाइम्स लव अफेयर होता है, जैसे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला लव होता है, उसमें भी बड़े ऑब्सेसिव हो जाते हैं। तो प्यार चीज़ ही ऐसी है, पेरेंट्स को लेकर भी कभी-कभी हो जाते हैं। तो अगर आप खुद को ऑब्सेसिव पॉजेसिव किसी भी चीज़ के लिए होते हुए पाएँ, यहाँ पे मैंने आपको लिविंग बीइंग्स के एग्जाम्पल दिए, जैसे रिलेशनशिप्स के एग्जाम्पल दिए, लेकिन कितनी बारी हम किसी चीज़ के लिए एफर्ट कर रहे होते हैं, हम इतने ऑब्सेसिव हो जाते हैं उसके आउटकम पे, इतना अटैच हो जाते हैं, भाई मुझे तो ये चीज़ मिलनी ही मिलनी चाहिए, बस कुछ भी हो ये तो होना ही होना चाहिए। और जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं, हम इतना एक स्ट्रेस और टेंशन क्रिएट कर रहे होते हैं कि उसका हमें उस टाइम पे एहसास ही नहीं होता है। और बाद में जब रियलाइज़ होता है, जब you know हमारी physical, mental, emotional health effect होती है, तब फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि आप अपना कर्म करें। मैं ये नहीं कह रही कि आप you know अपनी डिज़ायर्स को, अपनी इच्छाओं को ख़त्म कर दें। देखिए डिज़ायर, इच्छा तो रहेगी क्योंकि हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, बट उस डिज़ायर, उस इच्छा के गुलाम ना बने और बहुत ऑब्सेसिव ना हो। अपना कर्म करें हंड्रेड परसेंट, जो भी आप चाहते हैं उसके लिए अपना दें, लेकिन आउटकम से अटैच ना हो। आउटकम आप यूनिवर्स पे छोड़ दें, यानी कि नटशेल में आप सरेंडर मोड में चलें। जितना आप सरेंडर मोड में चलेंगे उतना इस वीक को आप बेहतर करेंगे, क्योंकि देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत ग्रेट कार्ड्स नहीं हैं। एंड देख लेते हैं एंजल्स आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए एंजल्स की तरफ से बहुत ही पॉजिटिव मैसेज है, बिग हैप्पी चेंजेस। तो बहुत बड़े वाले, अच्छे वाले, खुश हाल वाले अच्छे चेंजेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं। और यहाँ पर देखिए दोनों ही फ्रेंड्स के कार्ड्स बहुत ग्रेट नहीं है। और कितनी बारी होता है ना, जब लाइफ में चीज़ें ठीक नहीं चल रही होती हैं, ऑब्वियसली हम परेशान होते हैं, लेकिन वो हमारे लिए कुछ बहुत बेहतर लाने वाली होती हैं जिनको हम उस टाइम पे नहीं देख पाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी, इत्मीनान रखें, थोड़ी सी पेशेंस रखें, सब्र रखें और एंजल के इस आंसर को अपने माइंड में रखें। अगर आप गूगल से इस कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं तो इस कार्ड को डाउनलोड कर लें और अपने मोबाइल के स्क्रीन में भी आप स्क्रीन सेवर भी लगा सकते हैं। क्या होता है ना, इससे बार-बार आपको ये चीज़ रिमाइंड होती रहती है कि भाई हाँ, अच्छे पॉजिटिव चेंजेस आने वाले हैं। और स्पेशली जब चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती, कोई चीज़ हमें बॉदर कर रही होती है, इस टाइम, उस टाइम पे जब आपके मोबाइल में कोई भी पॉजिटिव इमेज है, कोई भी पॉजिटिव चीज़ है, तो वो कहीं बहुत आपको किसी लेवल पे एक पॉजिटिविटी देती है सबकॉन्शियस लेवल पे। तो अगर आप चाहें तो आप गूगल से एंजल आंसर्स के कार्ड्स हैं, उसमें बिग हैप्पी चेंजेस वाले कार्ड को अपने मोबाइल का स्क्रीन सेवर लगा सकते हैं, अपने लैपटॉप का स्क्रीन सेवर लगा सकते हैं। और अगर नहीं तो कहीं you know आप और भी जगहों पे जो भी चीज़ें आपको इस चीज़ की रिमाइंड कराएं उनको एज अ रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए भाई से आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो आप बहुत एक्टिवली खुद को किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, या फिर आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ खास नहीं हो रहा है। कभी-कभी होता है ना कि इतना काम नहीं है, इतनी एक्टिविटीज़ नहीं है और आपको लगता है कि क्यों फिर खाम खा you know खुद को इन्वॉल्व करना, थोड़ा सा रेस्ट ले लेते हैं, थोड़ा सा आराम कर लेते हैं। या फिर पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी किसी चीज़ के लिए और आपको ऐसे लग रहा है कि भाई इस वीक तो थोड़ा आराम लेना बनता है। और अगर ऐसा आप सोच रहे हैं तो बहुत ठीक सोच रहे हैं, क्योंकि टाइम टू टाइम ये जो रेस्ट लेना होता है ना, ये हमारी एनर्जीज़ को चार्ज करता है और फिर जो भी नेक्स्ट काम आने वाला होता है हम उसके लिए बड़े अच्छी तरीके से प्रिपेयर्ड हो जाते हैं, बड़ी अच्छी तरीके से चार्ज अप हो जाते हैं। जैसे रोज़ you know जब रात आती है, हम अगर अच्छे से सो पाते हैं तो दूसरे दिन के लिए हम अच्छे से चार्ज हो जाते हैं, और जब रात को अच्छे से नींद नहीं आती ना तो दूसरे दिन भी बड़ा लेथार्जिक सा लगता है। तो इसी तरीके से देखिए बीच-बीच में आराम ज़रूर करना चाहिए। और अगर एक्टिविटी ही नहीं हो रही है तो भी देखिए ये अपॉर्चुनिटी है, थोड़ा सा रेस्ट कर लें। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ना मोटिवेटेड नहीं फील कर रहे हैं अपने गोल, अपने मकसद को लेकर, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है। अब देखिए इसके लिए कोई वैलिड रीज़न है तो ठीक है, इस वीक आराम कर लें, लेकिन आपको लगता है कि भाई अगर आप थोड़ा सा खुद को मोटिवेट कर पाएँ, थोड़ा सा एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट अगर आपको आ पाए तो आप अपने गोल मकसद को अचीव कर लेंगे, तो ज़रूर इस पे वर्क करें, क्योंकि कॉन्शियस अवेयरनेस के साथ कॉन्शियस एफर्ट करने से भी हम चीज़ों को बेहतर कर पाते हैं। Otherwise four of swords is not a negative card, तो कुछ भी खराब नहीं होता हुआ दिख रहा है। It's a neutral card जो कहता है कि कुछ खास हो नहीं रहा है, इतनी एक्टिविटीज़ नहीं है, इतना काम नहीं है, इतनी हलचल नहीं है, तो ओवरऑल के लिए कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है। और कहीं ये कार्ड रेस्ट लेने की बात करता है, आराम करने की बात करता है, जो कि you know आप इस वीक हो सकता है करें। रीज़न सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होके चीज़ों को आप करते हुए दिख रहे हैं। आपका घर, आपकी फैमिली आपके लिए अहम रहती हुई दिख रही है, उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने घर को रेनोवेट कर रहे हैं या फिर सिंपली अपने घर को ब्यूटीफाई करना चाहते हैं, अपने घर की किसी घर के लिए कोई चीज़ खरीदना चाह रहे हैं या फिर अपने लाइफस्टाइल पे आप खर्चा करना चाह रहे हैं। यानी कि देखिए किसी भी चीज़ पे आप खर्चा कर रहे हैं और ये पॉजिटिव रहता हुआ दिख रहा है। जो एक नेगेटिव होता है ना कि हाथ से पैसे निकल रहे हैं या फिर गलत चीज़ों में खर्चा हो रहा है, वो नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड क्योंकि यहाँ पे क्वीन का कार्ड है तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कोई फीमेल हैं जो बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हैं, उनकी तरफ से बहुत एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज हैं या फिर उनसे आप ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, उनकी तरफ से कहीं you know एक हैप्पीनेस, जॉय या फिर स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आपको मिल रही है। ओवरऑल पर्सनल फ्रंट अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। अगेन कहूँगी फैमिली घर पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, कुछ के लिए ये भी हो सकता है आप अपना गार्डन मेंटेन कर रहे हैं या फिर घर को और कैसे ठीक ठाक करें, अगर कुछ इश्यूज मसले हैं तो उन पे ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है। और अगर नहीं है तो you know simply जो भी फैमिली के साथ हम टाइम स्पेंड करते हैं तो एक एंजॉयमेंट होती है, एक सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस होती है, वो रहती हुई दिख रही है। एंड एंजल आंसर से आप लोगों के लिए पीसफुल रेजोल्यूशन का कार्ड है। तो देखिए सबसे पहली चीज़ एंजल्स आपको कह रहे हैं कि एक सुकून, एक पीस किसी भी लेवल पे इस वीक आप महसूस कर सकते हैं। और अगर कुछ इशू मसला पीछे किसी के साथ भी रह रहा था वो बहुत ही पीसफुली रिजॉल्व होता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।